किसी का दिल इतना मत दुखाओ कि वो भगवान के सामने तुमारा नाम लेकर रो परे क्योंकि तूटे दिल से निकली आह अर्ष तक जाती है ना हक दो इतना कि तकलीप हो तुमें ना वक्त दो इतना कि गुरूर हो उने कोई और इलजाम रह गया हो तो वो भी दे दो हम तो पहले से ही बुड़े थे अब थोड़े और सही दुनिया का सबसे फायदेमंद सौदा बुजुर्गों के पास बैठना है चंद लम्हों के बदले में वो आपको वर्षों का तजुर्वा देते हैं अकर और अभिमान एक मानसिक बिमारी है जिसका इलाज उद्रत और समय एक दिन जरूर करता है दिल तो रोज कहता है मुझे कोई सहारा चाहिए फिर दिमाग कहता है क्यों तुम्हें धोका दोबारा चाहिए वाकिप हूँ बखूबी इस दुनिया की फित्रत से बहुत चाहते हैं लोग मगर जरूरत की तरह अपने बच्चों को संसकार दीजिए नहीं तो ये आपके अंतिम संसकार में भी सामिल नहीं होंगे इतने प्यार से चाहा जाए तो पत्थर भी अपने हो जाते हैं ना जाने ये मिटी के इंसान इतने घमंडी क्यों होते हैं संबंध कभी भी मीठी आवाज या सुन्दर चेहरे से नहीं टिकते हैं वो टिकते हैं सुन्दर हिर्दय और कभी नो तूटने वाले विश्वास से क्यों करते हो गुरूर अपने ठाट पर मुठी भी खाली रा जाएगी जब पहुचोगे घाट पर गमांड किसी का नहीं रहा साहा तूटने से पहले तक गुल्लक को भी लगता है सारे पैसे उसी के हैं धन से बेसक गरीब रहो पर दिल से रहना धनवान अक्सर जोपडी पे लिखा होता है सुस्वाकतम और महल वाले लिखते हैं कुत्तों से साबधान हाल पूछ लेने से हाल ठीक नहीं हो जाता बस एक तसल्लीस ही हो जाती है कि इस दुनिया के भीर में कोई अपना भी है जिसकी जैसी नियत है वो वैसी कहानी रखता है कोई पडिंदों के लिए बंदूप तो कोई पीने के लिए पानी रखता है जिन्दिगी में कुछ दोस्ती नादानों से भी जरूर रखना क्योंकि जरूरत परने पर समझदार लोग अक्सर ब्यास्त रहते हैं कुछ लोगों को लगता है कि मुझे उनकी चलाकिया समझ नहीं आती पर मैं खामोश खरा देखता रहता हूं उनको अपनी नजरों से गिरते हुए कोई हालात को नहीं समझता तो कोई जजबात को नहीं समझता ये तो बस अपनी अपनी समझ है कोई कोरा कागज भी पढ़ लेता है तो कोई पूरी किताब नहीं समझता है हमारा सलाहकार कौन है या बहुत महत्पुर्ण है क्योंकि दुडिगोधन सकुनी से सला लेता था और पांडव स्री कृष्ण से नसीहत वो सच्चाई है जिसे हम कभी गौर से नहीं सुनते और तार पर जो छीन कर हासिल किया जाता है उसे साथ पीडी भुगतती है अच्छे काम करते रहिए चाहे लोग तारिफ कड़े या ना कड़े आदी से ज्यादा दुनिया सोती रहती है सुरज फिर भी उगता है हर किसी के अंदर अपनी ताकत और अपनी कमजोडी होती है मचली पानी में राजा नहीं बन सकता है यहां हर किसी को दरारों में जाकने की आदत है दरवाजा खोल दो तो कोई पूछने भी नहीं आएगा रोती हुई आखे कभी जूट नहीं बोलते क्योंकि आशु तभी आते हैं जब कोई अपना दर्द देता है वक्त कभी कुछ उधार गता इजत खूसी नफरत वफा सब दूगुणा कर लोटा देता है आहिस्ता चल ऐ जिंदगी कुछ कर्ज चुकाने बाकी है कुछ के दर्द मिटाने बाकी है कुछ फर्ज निभाने बाकी है मैंने के लोग देखें हैं मेरी जिन्दिगी में मदद ले कर सुकडिया बोलने वाले भी और मदद लेगर बेवकूप बोलने वाले भी रासंघर्स की जो चलता है वोही संसार को बदलता है जिसने रातों से है जंग जीती सुबह सुड्य बन कर वही चमक पुर प्युदू आख में पड़ा तिनका, पैर में दसा काटा और रूई में दबी आग से भी ज़्यादा बहानक है, दिल में छिपा कपट और पाप, गलत आरोपों को लेकर चिंतित नो रहे, बलकि उनका सामना करें, याद रखिए समय का ग्रान्तों, चांद और सूरज भी जेलते हैं, लंबा धागा और लंबी जुबान केवल समस्याएं ही देते हैं, इसलिए धागे को लपेट कर और जुबान को समेट कर रखना ही उचित है, साजेदारी करो तो किसी के दर्द की करो, क्योंकि खुशियों के तो दावेदार बहुत है, मनुष्य गलत काड़े करते समय, दाएं बाएं आगे पीछे चारो तरफ देखता है, बस उपर देखना बूल जाता है, मनुष्य बगाएर मूर्द के जन्म लेता है, और बगाएर मूर्द के उसकी मिर्तिव हो जाती है, लेकिन सारी उम्र वो सुब मूर्द के पीछे भागता रहता है, सारी उम्र यूही गुजर गए रिस्तों की तुर्पाई में कुछ रिस्ते पक्के निकले बाकी उगर गए कच्ची सिलाई में दर्द तो वही देते हैं जिन्हें आप अपना होने का हक देते हैं वरना गैर तो हल्का सा धक्का लगने पर भी मापी मांग लिया करते हैं इंसान अपना गमंड अपने अच्छे वक्त में दिखाता है लेकिन उसका अंजाम उसके बुड़े वक्त में दिखता है वो तैरते तैरते डूब गए जिने खुद पर गुमान था और वो डूबते डूबते भी तर गए जिन पर खुदा महरवान था